नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं EzMeck और आज के इस वाले वीडियो में हम डिसअसेंबल करने वाले हैं Yamaha FZ FI की इंजन को। तो यहाँ पर आ, जो प्रोसेस है ये मोर और लेस सेम है FZ की 2008 से लेकर के अभी के सारे मॉडल में से, और इसमें थोड़ा बहुत चेंजेस हैं कुछ स्टेप्स में, वो मैं आते वक्त आपको एक्सप्लेन करता रहूँगा। तो पहले ही आपको इसका हेड का जो कवर होता है वो उसको निकल लेना है। तो उसे निकालने के लिए यहाँ पर हमें चारों तरफ से एट एम एम की बोल्ट्स देखने को मिलते हैं और पिछले वर्जन्स में आपको देखने को मिलेगा एलन बोल्ट्स। और यहाँ पर मैं आपको एक टिप दे देता हूँ, आप हेड को निकालने से पहले बोल्ट्स को निकाल लीजिए, वरना आपके साथ ऐसा कुछ हो सकता है जैसे कि आपने देखा कि एक बोल्ट अंदर गिर गया। और इसे निकलने के लिए आपको एक बहुत ही प्रॉब्लम फेस करना हो सकता है। मेरे मामले में यहाँ पर पूरा हेड को निकालना हुआ, तब जाके मुझे वो बोल्ट मिला। अगर आपको मान लीजिए कि आप वाल्व टैपेट को एडजस्ट करने के लिए हेड कवर को निकाल रहे थे तो आपको बड़ी दिक्कत वाली बात हो सकती है। अभी यहाँ पर कैम को कवर को निकलने के लिए मैं यहाँ पर एक वुडन पार्ट यूज़ कर रहा हूँ। यहाँ पर डायरेक्टली मैं किसी भी सरफेस को हैमर से हिट करने की सजेशन मैं आपको नहीं दूंगा। अगर कोई पार्ट आप देख रहे हैं कि यहाँ पर हार्ड हो गया है तो आप वुडन किसी पार्ट से उसे हिट कीजिए।
अभी ये वाला स्टेप में हमें पिस्टन को टॉप डेड सेंटर यानी कि टीडीसी सेंटर में लाना है। तो इस पोजीशन में लाने के लिए हमारे कैम का स्प्रॉकेट को रोटेट करना है। और अब देख सकते हैं यहाँ पर दोनों लाइंस है, ये लाइन को हमको एक लाइन में लाना है यानी कि अलाइन करना है। और इसी के साथ अब यहाँ पर देख सकते हैं मैग्नेट में एक मार्क है और वो इस एरो की के साथ अलाइन हो चुका है, यानी कि हमारा पिस्टन अभी टीडीसी पोजीशन में है। अभी हम सेफली कैम को इंजन की हेड से निकाल सकते हैं।
अभी यहाँ पर हेड को जो यहाँ पर चारों बोल्ट्स लगा कर रखता है, तो ये चारों बोल्ट्स हमें निकालना है। तो इसे निकालने के लिए आप अकेला नहीं निकल सकते, आपको कोई एक फ्रेंड को और कोई दूसरी किसी को मदद चाहिए जो ये इंजन को होल्ड करके रखेगा, तभी आप जाके ये बोल्ट को आ, अनबोल्ट कर सकते हैं और ढीला कर सकते हैं, क्योंकि ये बहुत ही टाइट होता है। आ, मैं सजेस्ट करूँगा अगर आपके पास टॉर्क रेंच है तो आपके लिए ये काम आसान हो जाएगा, और आपके पास अगर ब्रेकर बार है यानी कि, और फिर आप इसका आ, ये जो एल हैंडल है इसके ऊपर कोई लंबा रॉड लगा देते हैं तो फिर आपके लिए ये काम आसान हो जाएगा। आ, ये चारों बोल्ट्स निकलने के बाद ये जो प्लेट होता है जो कैम को होल्ड करके रखता है, तो ये प्लेट को निकलने के लिए हमें और दो फोर एम एम की एलन बोल्ट्स को निकालना होता है। तो ये दोनों एलन बोल्ट्स निकालने से ये ऊपर वाला जो क्रॉस टाइप का आप प्लेट दे सकते हैं, यहाँ पर एक शेप का जो प्लेट देख सकते हैं, ये प्लेट हम बाहर निकल सकते हैं। तो ये दोनों बोल्ट्स मैं अभी जल्दी यहाँ से निकल लूँगा। तो ये बोल्ट्स आप बस हाथ से ही खोल सकते हैं कि एलन की से, छोटा एलन की से ही खोल जाता है, ये ज़्यादा टाइट नहीं होता है। और इसे खोलने से आप ये एक्स वाला प्लेट को इंजन की हेड से रिमूव कर सकते हैं। अभी दोस्तों ये वाला पार्ट जो है ये एफ जेड के पुराने वाला वर्जन से और एस जेड आर भी आप कह सकते हैं उससे थोड़ा डिफरेंट है। वो वाला मॉडल्स में आप जो यहाँ पर मैग्नेट का बोल्ट है तो वो डायरेक्टली बाहर से आप एक रेंच की मदद से पकड़ सकते थे, पर यहाँ पर आपको मैग्नेट कवर को निकालना है कैम स्प्रॉकेट को खोलने के लिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं मैग्नेट को निकाल लिया, उसका वीडियो मैं नहीं बनाया हूँ यहाँ पर। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको एक एल हैंडल लगाना है कैम की 12 एम एम की बोल्ट के ऊपर और दूसरा लगाना है मैग्नेट की 17 एम एम की बोल्ट के ऊपर। और आपको कोशिश करना है कि दोनों हैंडल जितना कोशिश करना है जितना पॉसिबल हो सके दोनों हैंडल अपने आप में क्लोज रखने की। और ये हैंडल ज़्यादा डिस्टेंस में हो जाएगा तो टाइमिंग चेन जो है उसमें ज़्यादा टेंशन आ जाएगा और टाइमिंग चेन डैमेज आपका हो सकता है। तो आपको कोशिश करना है कि दोनों हैंडल आपस में जितना क्लोज रह सके उतना क्लोज रहना रखने की। अभी आपको टाइमिंग चेन टेंशनर को ढीला कर लेना है, तो इसके लिए एक स्क्रू ड्राइवर से आपको इसे फुल क्लॉकवाइज टाइट कर देना है और ये लॉक हो जाएगा। अभी आप कैम स्प्रॉकेट से चेन को अलग कर सकते हैं। अगर आपके पास अभी कोई मैग्नेट पुलर है तो आपको चेन के लिए टेंशन नहीं लेना है, चेन को छोड़ दे सकते हैं अंदर में। और स्प्रॉकेट को आप इसे डिकम्प्रेशन स्प्रॉकेट भी कह सकते हैं। और कैम डिकम्प्रेशन यानी कि ये जो रॉड होता है छोटा, इस ये दोनों चीज़ को यहाँ से निकल ले सकते हैं। अभी कैम को निकलने के लिए हम ये ट्वेल्व एम एम का बोल्ट फिर से कैम में लगाएंगे और यहाँ पर हम एक प्लायर को ये बोल्ट में फिट करेंगे और उसके बाद ऑपोजिट साइड से हम बहुत ही धीरे से इसे एक हैमर से हिट करेंगे और ये कैम बाहर आ जाएगा। तो कैम बाहर आने के बाद हम कैम को चेक करेंगे कि उसका जो लोब्स है वो लोब में कहीं ग्रूव क्रिएट हुआ है कि नहीं। अगर आप यहाँ पर आ, कोई ग्रूव देख सकते हैं तो आपको कैम को रिप्लेस करना है। अगर यहाँ पर सिर्फ एक लाइनिंग बने हैं हमारे केस में, आ, कोई ग्रूव नहीं है, हाथ से फील नहीं कर सकते हम कोई यहाँ पर ग्रूव को, तो फिर ये कैम हम रीयूज़ कर सकते हैं। अभी आपको यहाँ से निकल लेना है रॉकर शाफ्ट को। तो रॉकर शाफ्ट को आप यहाँ से स्क्रू ड्राइवर से थोड़ा सा आ, बाहर की तरफ पुश कर सकते हैं और फिर ये नहीं निकले तो आप स्क्रू ड्राइवर से इसे घुमाते हुए बाहर खींच सकते हैं और ये शाफ्ट बाहर आ जाता है। तो इसे निकालने के बाद हमारा रॉकर आर्म्स जो है वो भी निकल आता है। मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप इन एग्जॉस्ट और इनटेक वाला रॉकर आर्म को मार्क करके रखिए। ये अगर आप इंटरचेंज करेंगे तो आपको थोड़ा बहुत प्रॉब्लम हो सकता है बाद में। मैं सजेस्ट करूँगा कि इनटेक वाला रॉकर आर्म इनटेक पर ही आप लगाने के वक्त लगाइए और एग्जॉस्ट वाला रॉकर आर्म एग्जॉस्ट वाले में ही लगाइए। अभी यहाँ पर हेड को निकलने के लिए हमारे पास बस दो एलन बोल्ट्स बाकी है। फाइव एम एम की दो एलन बोल्ट्स यहाँ पर आपको देखने को मिलता है, जिसको निकलने के लिए आपको एक लंबा एलन बोल्ट्स की हैंडल चाहिए और आप जुगाड़ करके कोई ऐसा टूल बना सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर मैं री बार के ऊपर एक एलन की को वेल्ड करके बना रखा हूँ। तो इसे निकालने के बाद ही हमारा हेड जो है ये बाहर आ जाता है और आप देख सकते हैं हेड की कंडीशन क्या है। वाल्व यहाँ पर पूरा बैठ चुका है। तो यहाँ पर वाल्व में हमारा थोड़ा लीकेज हो रहा था, तो उसके रिपेयरिंग करने के लिए ही हमने इसे निकाला। तो दोस्तों ये था इस वाला वीडियो का सेकंड पार्ट। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। आप प्लीज़ इसे शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब रहिए मेरे चैनल को और नोटिफिकेशन बेल को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिए। और मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए take care and good bye.